हेलो दोस्तों, welcome to road to IIT. Okay, JEE Advance 2015 में आया हुआ ये क्वेश्चन है जो मैंने आज आपके लिए लिया है, ठीक है। ध्यान से सुनना, ध्यान से समझना, ठीक है, एक एक पॉइंट ध्यान से समझना है। Let P and Q be distinct point, मतलब different points on the parabola y square is equal to 2x such that, okay, पहला बोल दिया है हमें कि P and Q are distinct point on the parabola y square is equal to 2x, okay, such that circle with PQ as a diameter, okay, मतलब कोई ऐसा सर्कल होगा जिसका डायमीटर PQ होगा, as a diameter passes through the vertex O of the parabola, vertex से पास हो रहा है, ठीक है, फोकस नहीं बोला है, वर्टेक्स बोला है, O of the parabola, okay. इसका वर्टेक्स क्या है आप मुझे बताइए, जीरो कॉमा जीरो है इसका वर्टेक्स, ठीक है, वो तो हमें पता चल ही जाना चाहिए, ओके, नो प्रॉब्लम। अब देखो, if P lies in the first quadrant and the area of the triangle OPQ is 3 root 2, then which of the following is the coordinate of P? Coordinate of P कौन से कौन से हो सकते हैं वो हमें पूछा है। तो पहले हम एक ग्राफ ड्रॉ करेंगे और फिर हम आइडिया लेने का ट्राई करेंगे। एक पेज ले लेता हूं मैं, ठीक है। देखिए, this is our coordinate axis, okay, और y square equal to two x का ग्राफ कैसे आएगा सबको पता है, बच्चे बच्चे को पता है y square equal to two x का ग्राफ ऐसे आएगा, ठीक है। हमें बोला है P first quadrant में, यहाँ पे मैंने P assume कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है, क्या है P पता नहीं है, ठीक है, और Q कहाँ है वो भी हमें पता नहीं है। सपोज के यहाँ पे कहीं पे भी आप अज्यूम कर सकते हो, ये हो गया Q, no problem, और ये हो गया, ये हमारा है क्या है, ये हमारा है वर्टेक्स जो हमें बोला है O, correct, vertex क्या बोला है O, okay, ये वर्टेक्स बोला है, और हमें बोला गया है कि triangle P O P Q, O से P, triangle O से P, ठीक है, O से P, P से Q, मतलब दिस, ये जो ट्राइंगल बन रहा है, ठीक है, उसका एरिया, उसका एरिया मतलब this this much area mark कर रहा हूं मैं, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से समझना, जरा सी भी गलती नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ओके, ये जो एरिया है ये हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है, ठीक है, ये हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है, क्वेश्चन में ये एरिया दिया हुआ है और वो एरिया है थ्री रूट टू, तो ये एरिया मैं लिख देता हूं थ्री रूट टू, नो प्रॉब्लम। देखिए अब मुझे पूछा है कि P का P कौन से कौन से पॉइंट्स हो सकते हैं, ठीक है, क्वेश्चन हमें पता चल गया होगा I hope सबको, सबको। एक और डिटेल्स हमें दी है कि ये जो PQ है, PQ है, अगर इसको हम एज अ डायमीटर अज्यूम करते हैं और एक सर्कल बनाते हैं, ठीक है, मैं अभी एक सर्कल बना रहा हूँ, ग्रीन पॉइंट, ग्रीन से बना रहा हूँ, ठीक है, तो अगर इसको मैं डायमीटर अज्यूम कर रहा हूँ, इसको मैं कंसिडर करके डायमीटर एज अ सर्कल बनाऊंगा, तो वो पास हो रहा है पॉइंट ए से, ठीक है, तो इस तरह से ये सर्कल मेरा कुछ बनेगा, ठीक है, I hope यहां तक सबको समझ में आ रहा होगा, ये मेरा कुछ सर्कल बन जाएगा। ये हमें क्यों दी है डिटेल्स पता है आपको? ये डिटेल्स हमें इसीलिए दी है क्योंकि आप ध्यान से देखिए, अगर पी क्यू डायामीटर है तो ये ऊपर वाला जो पार्ट है, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, ये जो मैं डार्क कर रहा हूं, ठीक है, अगर पी क्यू डायमीटर है तो ये जो ऊपर वाला पार्ट है, दिस पार्ट, वो क्या हो जाएगा, सेमी सर्कल। सेमी सर्कल में inscribed triangle P Q as a diameter, और डायमीटर है वो ट्राइंगल ओ पी क्यू का एक साइड। अगर ये डायमीटर है और सेमी सर्कल में इंस्क्राइब्ड हम ट्राइंगल ड्रॉ करते हैं तो सबको बच्चे बच्चे को पता है कि ये जो ये जो एंगल होता है, ठीक है, दिस एंगल, दिस एंगल मुझे मिल जाता है 90, ठीक है। ये सिर्फ बताने के लिए कि ये एंगल 90 है, हमें आ, ये डिटेल्स दी है कि पीक्यू डायमीटर है और ये ओ से पास हो रहा है, ठीक है। तो यहां से मुझे पता चल गया ये 90, यही ये क्वेश्चन का सबसे बड़ा कैच था कि ये जो पॉइंट है वो है 90 डिग्री, ये angle O, angle O here is 90 degree, ठीक है। आई होप सबको समझ में आया होगा। अब हम क्वेश्चन सॉल्व पे आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखो P और Q कौन से पॉइंट है मुझे पता नहीं, तो मुझे एक चीज पता है कि जो पैरामीट्रिक इक्वेशन पैराबोला का कोई भी पॉइंट अगर मुझे अज्यूम करना है तो मैं पैरामीट्रिक इक्वेशन से अज्यूम कर सकता हूं। तो पैरामीट्रिक इक्वेशन क्या है, x is equal to at square and y is equal to 2at, no problem. In this what we have, let's say a क्या है यहाँ पे, इक्वेशन है y square is equal to 2x, तो four a is equal to two हो जाएगा, तो a हो जाएगा वन बाई टू, ठीक है। तो लेट्स से कि p को मैं अज्यूम करता हूं वन बाई टू, पी को मैं अज्यूम करता हूं one by two into let's say कोई भी t की जगह I will say let's assume something call x square, x x नहीं अज्यूम करते हैं, पी स्क्वायर अज्यूम करते हैं, चलिए p square one by two p square and ये हो जाएगा p, ठीक है। यहाँ पे आप वन बाई टू पुट करोगे तो one by two one by two तो सिर्फ टी बचेगा, ठीक है, नो प्रॉब्लम। और क्यू को मैं अज्यूम कर रहा हूं similarly one by two q square and q, ठीक है। टी की जगह मैंने सिर्फ पी और क्यू अज्यूम किया है, क्यों? क्योंकि मैं टी टी दोनों में नहीं ले सकता भैया, दोनों डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स है, तो टी की वैल्यू दोनों में डिफरेंट डिफरेंट होगी। तो जस्ट फॉर सिंप्लीफिकेशन आप चाहो तो टी वन टी टू भी दे सकते हो, लेकिन मैंने दिया है पी पी क्यू, ठीक है, पी क्यू अच्छा लगता है इसलिए मैंने पी क्यू दे दिया। तो ये मेरे पॉइंट हो गए पी एंड क्यू, मुझे ये पॉइंट फाइंड करना है, ठीक है। अब आप मुझे बताइए, हमें पता है ये पॉइंट जीरो तो हमें पता ही है, this we already know zero comma zero O. तो अब हमें तीनों के तीनों पॉइंट पता है, तीनों के तीनों पॉइंट भी पता है हमें, और एक और चीज पता है हमें, हमें जो चीज पता है वो है कि ट्राइंगल का एरिया थ्री रूट टू। तो हमें सब सबको बाल बच्चे बच्चे को पता है कि ट्राइंगल का एरिया जो होता है, ट्राइंगल पी ओ क्यू का एरिया मुझे दिया है थ्री रूट टू, और ट्राइंगल का एरिया होता है one by two of determinant, जो थ्री पॉइंट्स होते हैं दैट इज यहाँ पे है जीरो जीरो वन वर्टेक्स ओ, ठीक है, then point A that is p square by two, then p one and then q square by two q one is equal to three by root two हमें दिया है, ठीक है। आई होप यहां तक सबको समझ में आया होगा। अब मैं क्या करूंगा, सिंपली यहां पे मैं इसको सिंप्लीफाई करूंगा, तो ये देखो वन बाई टू यहां से सिंप्लीफाई करता हूं, ठीक है, तो ये हो जाएगा पी स्क्वायर P square by two Q, then minus लिखने के बाद P Q square by two, ठीक है, ओके। और यहाँ पे आ जाएगा, ध्यान से देखना, ठीक है, यहाँ पे जरा सी भी गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, थ्री रूट टू, ठीक है, थ्री रूट टू। लेकिन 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 एक और चीज मैं यहाँ पे सबको बता देना चाहता हूँ कि आ, ये जो है ना, ये मोड है, यहाँ पे आ, ये डिटर्मिनेंट तो है ही, ठीक है, लेकिन लेकिन डिटर्मिनेंट के साथ यहाँ पे होता है मोड भी, ठीक है, यहाँ पे मोड भी होता है, हम मोड लिखते हैं अगर आपको फॉर्मूला ध्यान से पता है तो। तो अगर हम मोड लिखते हैं तो यहाँ मोड हटाने के बाद यहाँ पे आ जाता है प्लस और माइनस, ये बच्चे बच्चे को पता होना चाहिए, नहीं पता है तो बहुत बड़ी दिक्कत में हो आप। One by two mod of determinant of vertices is equal to area होता है, ठीक है। अब देखो ये हो जाएगा वन बाय फोर, यहां से मैं ले लेता हूं पी क्यू कॉमन, तो अंदर मेरा बचेगा P minus Q is equal to मेरा आ गया प्लस और माइनस थ्री बाई रूट टू। तो यहां से मैं थोड़ा और सिंप्लीफाई करता हूं तो मुझे मिलेगा P P Q into P minus Q is equal to plus और माइनस थ्री रूट टू, ठीक है। ये मुझे एक अच्छा सा सुंदर सा इक्वेशन मिल गया है with the help of area, no problem at all. लेकिन हाँ, मुझे क्या चाहिए, मुझे P और Q की वैल्यू चाहिए। P की वैल्यू मिल जाएगी, कोई भी एक वैल्यू मिल जाएगी तो क्या हो जाएगा आप मुझे बताइए, एक वैल्यू मुझे मिल जाएगी तो सिंपली मैं यहाँ पे पुट कर दूंगा, या फिर इन दोनों का रिलेशन मिल जाएगा तो मैं यहाँ पे रिलेशन पुट कर दूंगा और मैं P या Q की वैल्यू निकाल पाऊंगा। PQ की वैल्यू मिल गई तो मुझे P और Q जो पॉइंट है वो भी मिल जाएंगे, सिंपल। अब मुझे आप बताओ कि मैं आ, इन दोनों के बीच P एंड Q के बीच रिलेशन कैसे फाइंड करूं, उसके लिए हमें यूज करना होगा ये 90 वाला कॉन्सेप्ट, ठीक है। आप मुझे बताइए ये 90 डिग्री है तो आप मुझे बताइए ये जो लाइन है, this line PO, PO line is perpendicular to OQ line, correct? Yes correct. अगर ये दोनों लाइन परपेंडिकुलर है तो दोनों के स्लोप का मल्टीप्लिकेशन m1 into m2 क्या होना चाहिए, माइनस वन, ठीक है। तो आप मुझे बताइए कि इसका स्लोप ये जीरो जीरो है, तो अब मैं क्या करूंगा, दोनों के बीच का स्लोप फाइंड करूंगा, ठीक है। देखिए P मुझे पता है, P मुझे पता है, P है मेरा P square by two comma P, और Q मुझे पता है Q square by two, Q मुझे पता है Q square by two comma Q, ठीक है। ये मुझे P और Q यहाँ पे पता है, नो प्रॉब्लम। चलिए अब मैं क्या करता हूँ, और ओरिजिन भी पता है, ओरिजिन मुझे पता है जीरो कॉमा जीरो। अब आप मुझे बताइए इन दोनों के बीच का स्लोप क्या होगा, m1 जो होगा वो होगा P minus zero divided by P square by two minus zero, तो ये हो जाएगा पी पी एक दूसरे को मार डालेगा और तो ये हो जाएगा टू बाई पी, ठीक है, ये हो जाएगा टू बाई पी, ठीक है। आई होप यहां तक सबको समझ में आया होगा। टू ऊपर चला गया, पी ने पी एक, एक दूसरे को मार डाला, ठीक है, नो प्रॉब्लम। और इसी तरह से क्यू और जीरो जीरो का मैं स्लोप फाइंड करूं तो वो आ जाएगा q minus zero divided by q square by two minus zero. ये सबको पता है, y two minus y one upon x two minus x one, तो ये हो जाएगा टू बाई क्यू, ठीक है। अब मुझे पता है कि m one into m two is equal to minus one, तो यहां से मुझे मिलेगा two by p into two by q is equal to minus one, that means के p q is equal to minus four. I hope यहां तक सबको समझ में आया होगा। तो अब ये जो पी क्यू आया है माइनस फोर, उसको मैं पुट करता हूं यहाँ पे, ठीक है। ये इक्वेशन को मैं एक और नए पेज में लिखता हूँ, P Q into P minus Q is equal to मेरा क्या आया था आप मुझे बताइए, P Q into P minus Q मेरा आ जाएगा, एक सेकेंड पीछे जाता हूं मैं, यहाँ पे था वन बाय फोर भी है, यहाँ पे ध्यान से देखिए वन बाय फोर है, ठीक है। और P Q one by four P Q into P minus Q मेरा आया प्लस और minus three by root two, यहाँ पे वन बाय फोर भी है, इज इक्वल टू था प्लस और minus three by root two. अब पी क्यू मेरा क्या आया है, पी क्यू मेरा आया है माइनस फोर, तो ये हो जाएगा P minus Q is equal to again plus और minus three by root two, ठीक है। यहाँ पे मैं माइनस फोर आएगा तो माइनस साइन यहाँ पे दोगे तो फिर से प्लस और माइनस ही रहेगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये मुझे मिल गया P Q is equal to plus और minus three by root two, ठीक है। I hope यहाँ तक हर एक चीज हर एक बंदे को एकदम क्लियरली समझ में आई होगी। और अब यहाँ पे मैं पुट करूंगा P Q is equal to है माइनस फोर, तो यहाँ पे मैं पुट करूंगा, मुझे क्या चाहिए, मैं मुझे मुझे पी ही चाहिए, क्योंकि मुझे पूछा है पी के कोऑर्डिनेट्स, तो पी के कोऑर्डिनेट्स के लिए मुझे पी चाहिए, तो मैं पी का इक्वेशन बनाऊंगा। पी का इक्वेशन बनाता हूं तो क्यू मैं पुट कर दूंगा माइनस फोर बाई पी, तो ये हो जाएगा P plus four by P is equal to plus और माइनस थ्री बाई रूट टू, तो ये हो जाएगा P square minus three root two A plus four is equal to zero, ठीक है। अब आ, एक चीज बताइए मुझे यहाँ पे कि यहाँ पे मैंने देखिए मैंने क्या लिया है, यहाँ पे मैंने plus three by root two को कंसिडर किया है, माइनस को नहीं कंसिडर किया, ठीक है। मैंने किसको कंसिडर किया, plus three by root two को कंसिडर किया है, minus three by root two को नहीं किया। Plus three by root two consider करूंगा तो इस साइड आएगा तो minus three by root two होगा। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ प्लस को ही कंसिडर किया है, माइनस को कंसिडर क्यों नहीं किया है आप मुझे बताइए। एक सेकंड का टाइम दे रहा हूं, आप खुद से सोचिए और मुझे आप मन में ही बताइए तो मैं समझ जाऊंगा कि हाँ आपने मुझे बताया है, ठीक है। बताइए मुझे। मैंने ऐसा इसीलिए कंसिडर किया है क्योंकि मुझे क्लियरली बोला गया है कि जो पी पॉइंट है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में है। फर्स्ट क्वाड्रेंट, फर्स्ट क्वाड्रेंट का मतलब होता है पॉजिटिव, तो मुझे यहाँ पे वैल्यू पॉजिटिव लेनी पड़ेगी क्योंकि अगर ये दोनों पॉजिटिव आ गए तभी ये three by root two positive आ पाएगा। I hope यहाँ तक सबको समझ में आया होगा, ठीक है। अब मुझे सिर्फ इस चीज को सिंप्लीफाई करना है, तो ये देखिए इसको मैं क्या करता हूँ, पी स्क्वायर माइनस थोड़ा और तोड़ देता हूँ ऐसे रूट टू ए, आप b square minus four a c से भी आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो जाएगा a minus two root two into a minus root two is equals to zero. तो नेक्स्ट पेज ले लेता हूँ, तो यहां से मुझे मिल जाएगा a is equal to two root two comma root two, ठीक है। तो this is what I got, ठीक है। एक्चुअली p है यहाँ पे, सॉरी this is p, तो मुझे P क्या मिल गया, मुझे P मिल गया two root two comma root two. अब मुझे बताइए पॉइंट P का क्या था हमारा, P square by two comma P, ये हमारा था पॉइंट P के कोऑर्डिनेट्स। अब बा-, बारी बारी से दोनों वैल्यू पुट करूंगा तो एक मेरा इक्वेशन बनेगा टू रूट टू का square by two comma two root two, that means कि, आ, फोर डिवाइडेड बाय ये हो जाएगा eight, eight by two that is four, four by four comma two root two, ठीक है। और दूसरा मेरा इक्वेशन बनेगा रूट टू का square comma two divided by root two, तो ये बनेगा मेरा वन बाय रूट टू, ठीक है। तो मेरा फाइनल आंसर आ गया है four by two root two, four comma two root two, one comma root two. That means option number four comma two root two and, uh, one comma root two, that means one and D, one and D, sorry A and D is my final answer. A option number A and D is my final answer. I hope सबको सो-, uh, समझ में आया होगा। फिर से बहुत ही लंबा क्वेश्चन था, बहुत ही सुंदर क्वेश्चन था, मैं आपको फिर से इसका एक ग्लिम्स दे देता हूं, ठीक है। क्या क्या इस, अ, लेक्चर में हमने सीखा वो मैं पहले बता देता हूं कि हमने पैरामेट्रिक इक्वेशन देखा कि ये, अ, पैराबोला का एक पैरामेट्रिक इक्वेशन होता है x upon x equal to eighty square y equal to two eighty, ठीक है। कोई भी दो पॉइंट दिए थे पी एंड क्यू, तो मैंने उसको, अ, ये दो पॉइंट लेके मैंने अज्यूम कर लिया, ठीक है, कि दिस आर द पॉइंट्स. हमने देखा कि अगर पी क्यू ऐसा, अ, डायमीटर है उससे हम सर्कल ड्रॉ करते हैं और, अ, जो ट्राइंगल इंस्क्राइब्ड होता है तो ये एंगल हो जाता है मेरा 90, ये भी हमने अच्छे से देखा। हमने देखा कि ये 90 है तो ये जो लाइन है पीओ, ये जो लाइन है OQ, दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होगी, और अगर दो लाइन एक दूसरे के परपेंडिकुलर होती है तो दोनों का स्लोप क्या होता है, माइनस वन होता है, ठीक है, ये भी हमने देखा, ठीक है। इसके बाद हमने क्या किया, इसके बाद हमने देखा कि ट्राइंगल, अ, का फॉर्मूला, ट्राइंगल के एरिया का फॉर्मूला होता है one by two mod of vertices का डिटर्मिने-, डिटर्मिनेंट, ये भी हमने देखा, ठीक है। एरिया दिया हुआ था, पॉइंट हमने तीनों के तीनों बनाए तो हमने सामने आमने सामने ट्राइंगल इक्वेट किया, ठीक है। मोड हटाने के बाद यहाँ पे हमने प्लस और माइनस भी लिखा, सिंप्लीफाई किया। ये P और Q में इक्वेशन आया था, देखिए this equation is in P and Q, तो मुझे एक सिंगल इक्वेशन में कन्वर्ट करने के लिए मैंने m1 is equal to m1 into m2 is equal to minus one, दो लाइन परपेंडिकुलर का इस्तेमाल किया और मुझे यहां से मिला PQ is equal to minus four, और PQ is equal to minus four से मैं चला गया सिंगल इक्वेशन में, ये मुझे सिंगल इक्वेशन मिला, ठीक है। और उसकी मैंने Q की जगह वैल्यू ये पुट की, Q is equal to minus four by P मैंने पुट की, सिंप्लीफाई किया, मुझे इक्वेशन मिला, ठीक है। यहाँ पे मुझे बोला गया था कि P है फर्स्ट क्वाड्रेंट में, एक, एक डिटेल्स का यहाँ पे यूज हुआ है फर्स्ट क्वाड्रेंट में, तो यहाँ पे मैंने plus three by root two consider किया, not the minus three by root two, ठीक है। तो मैंने सिर्फ प्लस, देखो सिर्फ प्लस पे मार्क कर रहा हूँ, plus three by root two मैंने कंसिडर किया, उसको सिंप्लीफाई किया तो मुझे ये इक्वेशन मिला। सिंप्लीफाई करने के बाद P की मुझे वैल्यू मिली two by root two comma root two, दो वैल्यू मिली और दोनों को मैंने ये जो हमारा P के कोऑर्डिनेट्स हमने अज्यूम किए थे, पैरामीट्रिक फॉर्म जो अज्यूम किए थे, और उसमें मुझे P की वैल्यू मिल गई, तो यहाँ पे मैंने वो दोनों वैल्यू को यहाँ पे पुट कर दिया, ठीक है। पुट करने के बाद मुझे मेरा ये फाइनल आंसर मिल गया four comma two root two and one comma root two. I hope one comma root two, I hope सबको समझ में आया होगा। बहुत ही सुंदर क्वेश्चन था, बहुत सारी चीजें सीखने के लिए थी और यही हमारा एम है, कॉन्सेप्ट्स थ्रू क्वेश्चंस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट लेक्चर में हम एक और अच्छा सा देखेंगे क्वेश्चन। सो आई होप कि सबको यहाँ पे मजा आया होगा। Thank you for watching this video. Video को Like कर दीजिए, Share कर दीजिए और Comment करना ना भूलिए। अगर कोई भी डाउट हो तो आप मुझे Comment कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।